चलिए बच्चों, अभी तक हम लोग 110 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं और उसमें जो डिस्कशन के उपरांत हमारा कंक्लूजन है कि मिनिमम मिनिमम भी 110 क्वेश्चन में आप लोगों को मिनिमम मिनिमम भी 80 से 85 आ जाना चाहिए। 80 to 85 question should be correct. अब हम लोग 111 से 150 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। उसका वो करंट अफेयर्स है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ज़्यादा उसमें सोचना विचार नहीं है। कहीं कहीं नीचे आप देखेंगे स्लाइड पे कमेंट लिखा हुआ है, चूँकि करंट अफेयर्स एक साल का है तो जो जो क्वेश्चन पेपर हमको मिला वो क्वेश्चन डाल दिए हैं, तो आप कमेंट के रूप में उसको आप देखेंगे कि ये हम लोग क्लास में इस तरह का क्वेश्चन कर चुके हैं। जो बच्चों का 85 करीब आ रहा है 110 में, अब हम लोग को सिर्फ 15 क्वेश्चन के लिए फाइट करना है, और जो बच्चों का 80 आ रहा है तो 20 क्वेश्चन के लिए और फाइट करना है, ये जो बाकी 40 क्वेश्चन है उसमें से। तो अकॉर्डिंगली अपना रणनीति बनाते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 11, the radiations used in the treatment of muscle ache are, इसको हिंदी में पढ़ते हैं, मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किए जाने वाला विकिरण क्या है, कौन सा विकिरण है? तो वो है आपका, वो है आपका इंफ्रारेड, इंफ्रारेड रेडिएशन। तो 111 का, 111 का है आपका ए। SET D, हम लोग SET D बात कर रहे हैं, set D question paper 111 question number and answer is A. चलिए अब देखिए 112 question, the total resistance of a circuit having two parallel resistors, parallel resistor की बात की जा रही है, is 1.403 kilo ohm. If one of the resistor is 2 kilo ohm then the other resistor will be. अब हम लोग देखिए हिंदी में पढ़ते हैं, दो समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट, माने जो प्रतिरोध वाला सर्किट जो है समानांतर है, पैरेलल है, और इसका कुल प्रतिरोध 1.40 किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोध रोधक का मान 2 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोधक का मान कितना होगा? तो सही आंसर है 4.70, यानी कि 4.70 किलो ओम। तो 112 का, 112 का सही ऑप्शन है डी। इस आंसर को फिलहाल इस कॉन्सेप्ट में तो हम लोग नहीं चलेंगे, लेकिन आप one by R plus one by two thousand is equal to one by one four zero, ये यदि पैरेलल सर्किट का जो नियम है, पैरेलल सर्किट का रूल है, इसको लगाएंगे तो आपको जो है रेजिस्टेंस का 4.7 के आपको आंसर मिल जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 113, On heating the resistance of a semiconductor, है ना, on heating the resistance of semiconductor, क्या होता है सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस में? हिंदी में गर्म करने पर एक अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होगा? तो means with the rise in temperature resistance decreases. जैसे ही आप गर्म करेंगे प्रतिरोध की क्षमता जो है वो घटेगी। तो resistance decreases with the increase in temperature, with the rise in temperature, ठीक है। तो on heating the resistance of semiconductor decreases, यानी कम होगा, घटता है। तो 113 का, 113 का है सही ऑप्शन बी, 113 का सही ऑप्शन है B. Resistance will decrease with the rise in temperature, तापमान बढ़ने से रेजिस्टेंस है <clears throat> वो कम होगा। 114 फैराडे कांस्टेंट क्या है भैया? फैराडे कांस्टेंट क्या है? ये सार्वभौमिक सिद्धांत है, है ना, सॉरी ये सार्वभौमिक स्थिरांक है, स्थिरांक माने constant, means Faraday constant is a universal constant. तो सार्वभौमिक स्थिरांक है। 114 का सही ऑप्शन है डी, 114 का सही ऑप्शन है D is a universal constant. Question number 115, light year is a unit of what, है ना, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो दूरी की इकाई है। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत आसान सा ये क्वेश्चन है, डायरेक्ट डायरेक्ट ये आसान सा क्वेश्चन है। तो 115 का आपका सी यानी दूरी, distance. Which of the following does not change when light travels from one medium to another? ये बहुत, ये भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड कॉन्सेप्ट है बच्चों। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे में जाता है तो निम्न में से कौन सी नहीं बदलती या बदलता है? तो क्या नहीं बदलता है बच्चों? Frequency. Frequency does not change, आवृत्ति में कोई बदलाव नहीं आता है। तो 116 का सही ऑप्शन है आपका सी, 116 का सी फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति। ये देख रहे हैं बच्चों, ये सारा क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, बेसिक साइंस का कॉन्सेप्ट है, ये टेंथ लेवल का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, नाइन्थ एट्थ का कॉन्सेप्ट है। अब देखिए 116, 116 हम लोग कर लिए। The velocity of electron electromagnetic wave is, अब देखिए वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहां पे, वैक्यूम होना चाहिए इसमें कि the what is the velocity of electromagnetic waves in जो है Waves in vacuum. Anyway, चलिए आधा क्वेश्चन पे भी हम लोग आंसर करते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों का क्या वेग है? तो वो है बच्चों three into the ten to the power eight metre per second. तो 117 का सही ऑप्शन है हम लोग का ए। 117 का सही ऑप्शन है ए। अब चलते हैं 118, ये भी बहुत अच्छा, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड बच्चों वाला क्वेश्चन है ये। The first man who placed his foot on the moon is Neil Armstrong. पहला आदमी जिसने चांद पर अपना पैर रखा था वो थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग। तो 118 का सही ऑप्शन है बी। 118 का सही ऑप्शन है बी। अब 119 भी है, सिंपल फैक्चुअल तथ्य आधारित क्वेश्चन है, कोई इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। The number of neutrons in the nucleus of plutonium nuclide, है ना, प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है, माने न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है, तो वो है बच्चों 148, 148। तो 119 का, 119 का है आपका सही ऑप्शन बी। 119 का सही ऑप्शन है B. The highest viscosity among the following, कहने का मतलब है कि मान लीजिए तैरने में सबसे ज्यादा आपको प्रॉब्लम कहां होगा, है ना, यदि आपको किसी, अ, के पदार्थ के बीच से निकलना होगा तो सबसे ज्यादा मुश्किल कहां होगा? आप लकड़ी के बीच से नहीं निकल सकते क्योंकि विस्कोसिटी बहुत ज्यादा है, सॉलिड ठोस में ये होता है। तो उसी पे एक क्वेश्चन है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। The highest viscosity among the following is of honey, है ना, इसको हम लोग हिंदी में पढ़ लेते हैं। सबसे ज्यादा श्यानता किसमें होती है? तो वो है शहद, वो है शहद। तो 120 का डी, 120 का डी। ये सारा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, आप लोग इसी क्वेश्चन में बहुत ज्यादा ही स्कोर कर सकते थे, 100% भी स्कोर करना इसमें पॉसिबल है। अब देखिए ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, 121, Which Indian film actor has been included in the Time magazine list of 100 most influential people of 2020? ये टाइम मैगजीन का एडिशन आया था 2020 का, उसी पे यह क्वेश्चन है, किस भारतीय फिल्म अभिनेता को टाइम मैगजीन ने 2020 के सबसे प्रभावशाली 100 लोगों की सूची में शामिल किया है? तो वो है आपके आयुष्मान खुराना। <coughs> वो है आपके आयुष्मान खुराना, यानी 121 का सही ऑप्शन है ए। <coughs> How many Indian beaches have been recommended for the blue flag certification recently? और सबसे बड़ी बात है कि हम लोग टारगेट्स पे करंट अफेयर्स में ये क्वेश्चन किए भी थे, इसीलिए इसका कमेंट नीचे लिखा हुआ है। हाल ही में कितने भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए अनुशंसित किया गया है? तो वो है सही आंसर है बच्चों इसका एट बीचेस, आठ, आठ समुद्र तट। तो सी इसका सही ऑप्शन है। तो 122 का सही ऑप्शन है सी, यानी कि आठ। Ramvilas Paswan started his political career from which political party? एक सौ तीस, एक सौ तेईस, one twenty three, set D question number 123। Ramvilas Paswan ने अपना राजनीतिक सफर किस राजनीतिक दल से प्रारंभ किया था? तो वो था बच्चों संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी। सही आंसर है संयुक्त सोशलिस्ट, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी। ठीक है, तो ये जो है बिहार विधानसभा में इसी पार्टी से वो जीत कर 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में आए थे। तो संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी सही ऑप्शन है, यानी सही ऑप्शन इसमें हो गया सी, है ना, सही ऑप्शन हो गया सी। तो 123 का, 123 का सी, यानी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी। अब देखिए ये क्वेश्चन 124 क्वेश्चन जो बड़ा वियर्ड है, है ना, इस तरह का क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। When did the Election Commission of India issue a press note for the general election to the Legislative Assembly of Bihar 2020? Bharat के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधानसभा 2020 के आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जारी किया? इसमें सारा ऑप्शन है अक-, सितंबर, और जो हम लोग सोर्स देखेंगे, ये देखिए इसका ये जो है, ये जो है ये आपके इलेक्शन कमीशन का वेबसाइट का ये स्लाइड है, उसी से ये डाटा लिया गया है। और इसमें जो poll date of issue of notification लिखा हुआ है, वो जो पहला है वो है 1/10/2020, माने अक्टूबर, 1 अक्टूबर 2020 का है, और इसमें सारा ऑप्शन है आपका सितंबर। तो सही ऑप्शन आपका इलेक्शन कमीशन के डाटा के अनुसार सही ऑप्शन होना चाहिए नन ऑफ द अबव, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी 124 का ई। इस तरह का क्वेश्चन थोड़ा सा उटपटांग है, it is a very weird question कि प्रेस नोटिफिकेशन कब आया ये, बट एनीवे क्वेश्चन आया, we have to do it. Question number 125, in which state घर तक fibre scheme has been launched on 21 September 2020 through a video conference? ठीक है, Question number 125, 21 सितंबर 2020 को वीडियो सम्मेलन द्वारा किस राज्य में घर तक फाइ-, फाइबर योजना, घर तक फाइबर योजना प्रारंभ की गई? तो वो क्या कहता है, बिहार में इलेक्शन से पहले, और इसमें ये बात हुआ था कि बिहार के 45,945 विलेजेस, 45,945 विलेजेस, ये जो गांव है उसको ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्ट कर दिया जाएगा ताकि इंटरनेट सर्विस सही मिलते रहे। तो 125 का सही ऑप्शन है आपका सी, 125 का सही ऑप्शन है C. Bihar politician, Bihar politician late Raghuvansh Prasad Singh was for the first time elected to which Lok Sabha, which Lok Sabha? Bihar के राजनीतिक स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? तो वो था एलेवेंथ लोकसभा 1996, 1996 में 11वीं लोकसभा में। तो वन ट्वेंटी, 126 का सही ऑप्शन है एलेवेंथ लोकसभा, 11वीं लोकसभा, यानी कि बी, यानी कि B. Who among the following is not a member of the Quadrilateral Security Dialogue and Informal Strategic Forum? Quadrilateral Security Dialogue नामक एक अनौपचारिक युद्ध नीतिक समूह का निम्न में से कौन सदस्य नहीं है? ये चीन के विरुद्ध ही है एक तरह से, तो चीन इसके सदस्य नहीं है, चीन इसके सदस्य नहीं है, बाकी इंडिया सदस्य है, जापान सदस्य हैं, ऑस्ट्रेलिया सदस्य हैं, अमेरिका भी इसकी सदस्य है, तो चीन जो है सही ऑप्शन है। तो 127 का, 127 का चीन यानी सी। Who represented India's perspective in the fifth BRICS Culture Minister meeting held through a video conferencing in September 2020? ये भी क्वेश्चन हम लोग टेस्ट सीरीज में किए हुए हैं। सितंबर 2020 में वीडियो सम्मेलन के माध्यम से ब्रिक्स के संस्कृति, संस्कृति मंत्रियों की पांचवी बैठक में किसने भारतीय दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किया है? भारत के तरफ से कौन थे, है ना? तो सांस्कृतिक कार्यक्रम था तो यहाँ के culture minister, Sanskrit minister, independent charge, उनका नाम था प्रहलाद सिंह पटेल। तो प्रहलाद सिंह पटेल भारत का प्रतिनिधित्व किए थे। 128 का, 128 का ए। ये बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत जो है सिंपल आंसर है। Where was the 36th Asian Summit virtually held in June 2020?
है ना। क्वेश्चन 129 को हिंदी में पढ़ देते हैं। जून 2020 में 36वां आसियान शिखर सम्मेलन वर्चुअली कहां आयोजित किया गया था? तो वो हुआ था वियतनाम में, वो हुआ था वियतनाम में। तो एक सौ उनतीस का, 129 का सही ऑप्शन है डी, वियतनाम। आगे चलते हैं बच्चों। Which of the following has topped in the human capital index 2020, है ना। ये क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में प्रथम स्थान पर रहा? तो वो था बच्चों सिंगापुर। सिंगापुर प्रथम स्थान पे था। और भारत का स्थान था 116, भारत का स्थान था 116। सिंगापुर सबसे टॉप पे प्रथम स्थान पे रहा। ये क्वेश्चन भी हम लोग टेस्ट सीरीज में कर चुके हैं और बहुत ही बार कर चुके हैं, एक दो बार नहीं। तो 130 का आपका सही ऑप्शन है C. Recently in USA operation MAGA, और ऑपरेशन मा, मागा का मतलब है make America great again. MAGA का फुल फॉर्म है मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। 131 को हिंदी में पढ़ देते हैं। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका में ऑपरेशन मागा संबंधित किससे है? याद कीजिएगा, इलेक्शन से पहले डोनाल्ड ट्रंप को कोविड नाइन्टीन हो गया था, इसलिए उनके परिवार के सदस्य और वाइस प्रेसिडेंट, अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट थे जिनका नाम है माइक पेंस, वो लोग और डोनाल्ड ट्रंप के परिवार के सदस्य ये अभियान चालू किए थे। डोनाल्ड ट्रंप उसमें नहीं थे। तो Donald Trump re election campaign Donald Trump के, डोनाल्ड ट्रंप के पूर्ण निर्वाचन अभियान से। तो 131 का सही ऑप्शन है बी। 131 का सही ऑप्शन है आपका बी, है ना। ये डोनाल्ड ट्रंप को कोविड नाइन्टीन हो गया था और इसलिए जो है उनके परिवार के सदस्य जो है इलेक्शन कैंपेन में लग गए। मागा का फुल फॉर्म है make America great again. Question number 132, which Arab state has started the first nuclear power plant? किस अरब देश ने पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया है? तो वो है आपके यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, हिंदी में संयुक्त अरब अमीरात। तो क्वेश्चन नंबर 130 का सही ऑप्शन है, क्वेश्चन नंबर सॉरी एक सौ, एक सौ बत्तीस का, 132 का सही ऑप्शन है सी, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। SET D question number 132 का सही ऑप्शन है सी, यूएई।
Question number 133, which was the first state to first state which was the first state to sign peace deal with Israel, है ना। माने इजराइल को एक तरह से देखा जाए तो मान्यता एक देश के रूप में, एक राजनीतिक देश रूप में कौन सा देश उसको मान्यता सबसे पहले कौन दिया था? तो इजराइल से शांति समझौता करने वाला पहला अरब देश कौन था? तो वो थे बच्चा आपका इजिप्ट, या हिंदी में बोले तो मिस्र। ये 1979 में हुआ था, उन, अ, 1979 में हुआ था। वॉशिंगटन डीसी में ये शांति समझौता हुआ था और जो 30 साल की लड़ाई थी इजिप्ट या मिस्र और इजराइल में, इससे ये खत्म हो गया था। तो 133 का सही ऑप्शन है ए, इजिप्ट या मिस्र कहिए। Which country assumed the role of chairman of the International Labour Organization governing body for the period of October 2020 till June 2021? अक्टूबर 2020 से जून 2021 तक के लिए किस देश को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के संचालक मंडल या गवर्निंग बॉडी का अध्यक्ष बनाया गया? तो भैया वो है भारत, वो है इंडिया। 35 साल के बाद फिर से जो है भारतीयों को और इंडिया को अध्यक्ष का पद मिला। तो 134 का है डी, 134 का है सही ऑप्शन है डी, यानी भारत यानी India. Operation Saheli launch in September 2020 aims to, aims to सितंबर 2020 में प्रारंभ किए गए ऑपरेशन मेरी सहेली का उद्देश्य क्या है? रेलों में महिला यात्रियों की सुरक्षा को बढ़ावा देना, यानी 135 का B, to boost the security of women's passenger in trains. तो 135 का सही ऑप्शन है बी, 135 का सही ऑप्शन है B. On the occasion of the first anniversary of the Fit India movement, who gave the mantra fitness की डोज आधा घंटा रोज, है ना। ये क्वेश्चन नंबर 136, फिट इंडिया अभियान के पहली वर्षगांठ के अवसर पर फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज, ये मंत्र किसके द्वारा दिया गया? तो वो दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। तो 136 का सही ऑप्शन है आपका ए, 136 का सही ऑप्शन है आपका A. On the 100 birth anniversary of Rajmata Vijay Raje Scindia, Prime Minister Narendra Modi released a 100 rupees coin, है ना। कॉइन ही ये रुपया नोट होगा तो आरबीआई इशू करेगी। तो 137 राजमाता विजय राजे सिंधिया के सौवें जन्म दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 100 रुपए का सिक्का जारी किया। तो 137 का, 137 का, 137 का है सी, 137 का है सी। 138, 138, Which state short documentary film Chi Lupo has won Dada Saheb Phalke Award 2020? अब देखिए ये क्वेश्चन, किस राज्य की लघु वृत्त चित्र ची लूपो ने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 जीता है? याद कीजिएगा हम लोग, अ, हनी का, रेशम का ये सब बात कर रहे थे, एनसीईआरटी सेवेंथ का हम लोग चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, उसमें इस, इस जो लघु चित्र जो है ची लूपो या जो शॉर्ट फिल्म है ची लूपो का हम लोग एक पासिंग बाई रेफरेंस दिए थे। तो ये शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी है और किस तरह से आपका मधुमक्खी का शिकार होता है, हनी हंटिंग होता है, इसके बारे में फिल्म है। और ये अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के सेरदू, सेरदुपेन आदिवासी समूह है, सेरदुपेन ट्राइब है, वहां के बारे में ये दर्शाया गया है। तो 138 का सही ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। 138 का सही ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि डी, यानी कि डी। किस राज्य की लघु वृत्त चित्र ली चुपो ने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 जीता है? तो वो है आपका अरुणाचल प्रदेश, यानी कि D. Which private sector bank has launched e Kisan Dhan app for farmers? किस निजी क्षेत्र के बैंक ने किसानों के लिए ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है? तो वो है बच्चों आपका एच डी एफ सी बैंक, यानी 139 का सही ऑप्शन है, 139 का सही ऑप्शन है बी, 139 का सही ऑप्शन है B. At the international, 140 question, at the, at the international airport of which city India launch its first COVID nineteen testing facility? है ना, भारत के किस शहर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पे सबसे पहले कोविड नाइन्टीन परीक्षण की सुविधा प्रारंभ की गई है? तो वो है बच्चों दिल्ली, वो है दिल्ली। तो 140 का, 140 का सही ऑप्शन है बी, 140 का सही ऑप्शन है बी।
ये सब बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट क्वेश्चन है बच्चों। 141, Rafale fighter aircraft has been formally inducted into the Indian Air Force at which air force station? है ना, भारत की राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट को किस वायुसेना स्टेशन पे औपचारिक रूप से भारतीय वायुसेना में सम्मिलित किया गया था? हम लोग जानते हैं बच्चों कि फ्रांस से जब ये राफेल एयरक्राफ्ट चला तो अंबाला एयरफोर्स बेस पे ही उसको लैंड कराया गया था। तो सही आंसर है इसका अंबाला, यानी सी। 141 राफेल का सही ऑप्शन है अंबाला एयरफोर्स बेस या एयरफोर्स स्टेशन, और सही ऑप्शन है C. The name of India's first indigenous anti radiation missile, Bharat की पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है? तो उसका नाम है बच्चों रुद्रम। डीआरडीओ का ऑफिशियल स्टेटमेंट के अनुसार जो है भारत का पहला स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल आपका जो है रुद्रम है। तो 142 का, 142 का सही ऑप्शन है हम लोग का रुद्रम, यानी डी। ये भी हम लोग टेस्ट सीरीज में कर चुके हैं, आपको इसको क्वेश्चन भी हम मेल किए हुए थे। Question number 143, who has been appointed by the Board of Control for Cricket in India as the head of All India Women Selection Committee? है ना, तो हिंदी में पढ़ देते हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा किसे सर्व भारतीय महिला चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर है नीतू डेविड। सही आंसर है नीतू डेविड। तो 143 का सही ऑप्शन आपका बी। 143 का सही ऑप्शन आपका B. Who has won the women's singles US Open tennis tournament 2020? महिला एकल यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 किसने जीता है? तो वो जीती हैं नाओमी ओसाका। वो जीती हैं नाओमी ओसाका। तो 144 का सही ऑप्शन है ए। 144 का SET D, 144 क्वेश्चन का सही ऑप्शन है ए। विच क्वेश्चन नंबर 145, 145 पे आ जाइए। Which athlete scored first position in the London marathon held on 4th October 2020?
4 अक्टूबर 2020 को आयोजित लंदन मैराथन में प्रथम स्थान पर रहने वाला एथलीट कौन है? तो वो हैं बच्चों आपके शूरा किटाटा, सूरा किटाटा एथोपिया के, सूरा किटाटा एथोपिया के। 145 का सही ऑप्शन है बी, 145 का सही ऑप्शन है B. Which Indian cricketer along with M S Dhoni announced retirement from the international cricketer on 15 अगस्त 2020, है ना? तो 15 अगस्त 2020 को एम एस धोनी के साथ किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? सुरेश रैना। तो सुरेश रैना। तो 146 का, 146 का सही ऑप्शन है A, Suresh Raina, Suresh Raina. Question number 147, Who has been appointed as the chairperson of the National School of Drama recently? है ना, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के चेयरपर्सन किनको नियुक्त किया गया है? हाल ही में किसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो वो है आपके परेश रावल, परेश रावल। तो 147 का सही ऑप्शन है डी, 147 का सही ऑप्शन है D. Who is the chairman of the DRDO, है ना, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन का प्रमुख कौन है? तो वो हैं आपके doctor G Satish Reddy, doctor G Satish Reddy. तो 148 का सही ऑप्शन है B, doctor G Satish Reddy, DRDO. एक सौ उनचास, for which 149, question number 149, for which discipline doctor Bushra Atiq and doctor Ritesh Agarwal have been selected for Shanti Swarup Bhatnagar prize 2020? किस विषय के लिए डॉक्टर बुशरा अतीक और डॉक्टर रितेश अग्रवाल को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया? तो वो है चिकित्सा विज्ञान, वो है आपका मेडिकल साइंसेस। तो 149, 149 का सही ऑप्शन है सी, 149 का सही ऑप्शन है सी, 149 का सही ऑप्शन है सी। Question number 50, who has been selected for the Nobel Peace Prize 2020, है ना, नोबेल शांति पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो वो है विश्व खाद्य कार्यक्रम, वो है विश्व खाद्य कार्यक्रम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, तो 150 का ये है बी। तो चलिए बच्चों, ये पांचवा, ये जो वीडियो नंबर 5 है, इससे हम लोग सारा 150 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। VIDEO 5 का जो 111 से 150 क्वेश्चन था, एकदम डायरेक्ट था, एकदम डायरेक्ट था। और यदि आप लोग यदि ध्यान लगाएंगे, यदि आप लोग ध्यान लगा के उसको देखते तो ये 40 क्वेश्चन में से कम से कम आपका पचास पैंतीस क्वेश्चन सही हो जाता। तो 80, 85, यदि 80 भी आप 110 क्वेश्चन में किए हों और इस लॉट से यदि आप जो है करंट अफेयर सेक्शन से आप निकाले हों, 30 भी करते हैं तो भी आप 110, 35 करते हैं तो आप एक सौ, अ, पंद्रह, 40 करते हैं तो 120। माने हर एक रूप में, हर एक तरीके से आप जो है पीटी का डेंजर मार्क जो है, क्वालिफाइंग मार्क्स जो है, कट ऑफ मार्क्स जो है, उससे आप ऊपर हो जा रहे हैं। तो हमको किसी तरह का कोई डाउट नहीं है अपने बच्चों के एफिशिएंसी पे। हम जानते हैं कि आप लोग सबका जो है बीपीएससी 66 BPSC P.T क्वालिफाई करेंगे, क्योंकि बहुत सेफ साइड से, सेफ मार्जिन से हम लोग आगे हैं। और इसलिए हम चाहते हैं कि अब आप लोग मेंस की तैयारी करें, मेंस की तैयारी चालू कर दे। कट ऑफ जो है 95, 96 भी जा सकता है। अंदाज से हमको 95, 96, 97 के बीच में ही जनरल कैटेगरी का कट ऑफ हमको लग रहा है। हो सकता है एक दो ऊपर नीचे आ जाए, बट अब हम लोग इस कट ऑफ गेम में नहीं रहते हैं, क्योंकि आप लोग जो हैं ज़्यादा क्वेश्चन बनाए हैं और ये सही विश्लेषण के साथ सटीक आंसर है, है ना। आप उसको हम लोग कितनी बार पहले भी प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो आई होप कि you should now start your study for mains examination. Thank you.